नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज प्रेरित जीवन जीना आपकी परम पुकार, जिसके महान रचनाकार हैं डॉक्टर वेन डब्ल्यू डायर। इसके चौथे अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। Your ultimate calling, living and inspired life. इसके अनुवादक हैं दिनेश मालवी जी। सच्ची श्रेष्ठता सच्ची श्रेष्ठता दूसरों से बेहतर बनने में नहीं, यह हम जैसे पहले थे उससे बेहतर बनने में है। मुझे यह जानने में लंबा जीवन बीत गया कि ऐसा कितना है जिसके बिना मेरा काम चल सकता था। जो व्यक्ति सबसे कम चीज़ें जानता है, वह ईश्वर के सबसे करीब होता है। सुकरात। आनंद का विकल्प चुनने से हमें लगातार काम में जुटे रहने का शेड्यूल बनाने की जगह खेलने का समय मिल जाता है। हमें आनंद का अनुभव करने का अधिकार है। यह हमारी आध्यात्मिक पुकार है। लेखक कहते हैं, जीवन सरल बनाने के बारह उपाय। पहला, अपने जीवन से कचरा निकाल दें। आपके पास सुरक्षित, संरक्षित, सफ़ाई करने और फिर से व्यवस्थित करने तथा हटाने लायक जितनी कम चीज़ें होंगी, आप उतने ही स्पष्ट रूप से अपनी प्रेरणा की पुकार सुन सकेंगे। सुकरात के शब्दों में, ईश्वर के वही सबसे ज़्यादा करीब है जिसके पास सबसे कम चीज़ें हैं।
दूसरा, अवांछित और अनावश्यक गतिविधियों और दायित्वों को अपने कैलेंडर से हटा दें। ईश्वर सचमुच आपके साथ काम करेगा, लेकिन यदि आप अनावश्यक चीज़ों में बहुत ज़्यादा डूबे रहेंगे तो आप अपने जीवन को बदलने वाली सौगातें नहीं पा सकेंगे। तीसरी बात, सुनिश्चित कीजिए कि अपने समय को मुक्त रखें। पढ़ने, लिखने, मूवी देखने, अकेले कसरत करने में जो शाम गुजरती है, उसमें हम ज़्यादा प्रेरित महसूस करते हैं। बनस्पत बढ़िया कपड़ा पहन घटिया पार्टी में न जाएँ, जहाँ सिर्फ़ व्यर्थ बकवास होता है। चौथा, ध्यान और योग के लिए समय निकालिए। दिन में कम से कम 20 मिनट मौन रहकर ईश्वर से सजगता के साथ जुड़ने का प्रयास करें। प्रत्येक कार्य को ध्यान से करने का पूर्ण प्रयास करें। पांचवा, प्रकृति की सरलता की ओर लौटें। प्रकृति से अधिक सरल और विस्मयजनक कोई चीज़ नहीं है। छठा, स्वयं और अपने आलोचकों के बीच दूरी रखें। जो लोग दोष ढूंढते हैं या टकराव करने वाले हैं, उनके लिए मौन प्रार्थना कीजिए। उनकी ऊर्जा से स्वयं को जितनी जल्दी हो सके दूर कर लें। जब आपको किसी से स्वयं को बचाने की ज़रूरत नहीं होती तो आप अपने जीवन को बहुत सरल महसूस करते हैं। ऐसी स्थिति में आपको आलोचना के बजाय समर्थन मिलता है। याद रखें, गलत आलोचना अप्रत्यक्ष प्रशंसा है। अतः अपने आलोचक को धन्यवाद कहना कभी न भूलें।
सातवां, अपनी सेहत के लिए कुछ समय निकालिए। याद रखिए, आपका शरीर एक पवित्र मंदिर है, जिसमें आप जीवन भर रहते हैं। इसलिए रोज़ाना थोड़ी कसरत अवश्य कीजिए। आठवां, खेलिए खेलिए खेलिए। आनंद, खेल अर्थात लीला से ही संभव है। यदि आपका कार्य ही आपके लिए खेल हो तो आप सदैव आनंद में ही रहेंगे। नवा, गति कम करें। स्वास्थ्य और सुंदरता के लिए श्वास की, बोलने की, चलने की और सोचने की गति अवश्य कम करें। कर्ज लेने से बचने की हर कोशिश करें। याद रखें, जो पैसा आपके पास है, वह ऊर्जा के सिवा कुछ नहीं है। इसलिए ऐसी ऊर्जा व्यवस्था से जुड़ने से इनकार कर दीजिए जो है ही नहीं। ग्यारहवां, कैश वैल्यू को भूल जाइए। मैं पैसे के बारे में बहुत अधिक नहीं सोचता, क्योंकि मैंने देखा है कि जो लोग ऐसा करते हैं, वे इसके सिवा कुछ और सोच ही नहीं पाते। सस्ता नहीं, बढ़िया लें। गुण को महत्व दें, न कि कीमत को। बारहवां, अपनी स्पिरिट को याद करें। ऐसा कोई व्यक्ति जो सफलता की प्रतिमूर्ति हो और बौद्धिक सामाजिक स्तर पर शीर्ष पर हो, शायद ही आपको जीवन सरल बनाने के बारे में कुछ कहेगा। लेकिन इस विषय पर अल्बर्ट आइंस्टाइन क्या कहते हैं, जरा देखिए। धन संपत्ति, बाहरी सफलता, प्रचार, विलासिता मेरे लिए हमेशा तुच्छ रही है। मैं मानता हूँ कि सरल और सहज जीवन जीना ही हर व्यक्ति के लिए सर्वश्रेष्ठ है, शरीर और मन दोनों के लिए। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में। मैं संजीव कुमार।